In this video I will show you how to fix error encountered. Error encountered को किस तरह हम फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसको फिक्स करने के बाद जो स्टेटस है you are up to date, check for update, ये हमारे पास स्टेटस शो होगा। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने रन कमांड को ओपन करना है। जैसे ही हम रन कमांड को ओपन कर लेंगे, इसकी सर्च में एक सिंपल सी कमांड टाइप करनी है। इसकी सर्च में हम टाइप करेंगे C colon slash Windows slash distribution. तो ये सिंपल सी कमांड है। जैसे ही आप इसको टाइप कर लेंगे, सिंपल हमने ओके करना है या इंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर हम ओके करेंगे। तो जैसे ही हम ओके कर देंगे, सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन की तमाम फाइल्स को हमने सेलेक्ट करना है। कंट्रोल ए करके इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और मेन्यू में सेलेक्ट कर लेंगे डिलीट। तो जैसे ही हम डिलीट फाइल करेंगे, यहाँ पर प्रोसेस जो है वो कंटिन्यू हो जाएगा। इस बॉक्स में हमने टिक करना है, स्किप करना है और इसी तरह फिर एक दफ़ा टिक करके स्किप कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो जैसे ये प्रोसेस को कंप्लीट कर लेंगे, इसके बाद हमने डेस्कटॉप पर आना है, रिसाइकल बिन पर राइट क्लिक करके रिसाइकल बिन को एम्प्टी करना है। तो सिंपल सा ही प्रोसेस है, इसको भी करने का आपने येस करना है। जैसे ही हम येस करेंगे तमाम फाइल्स रिमूव हो जाएंगी। इस प्रोसेस को करने के बाद विंडो प्लस आर प्रेस करेंगे तो रन कमांड हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगी। यहाँ पर हमने टाइप करना है services dot M S C. इस कमांड को यहाँ पर टाइप करने के बाद सिंपल हमने ओके करना है या इंटर प्रेस करेंगे। इन तमाम डिटेल में हमने फाइंड करना है विंडोज़ इवन कलेक्टर। तो डब्ल्यू का बटन प्रेस करेंगे, यहाँ पर हम फाइंड कर सकते हैं। इसको डबल क्लिक करके ओपन कर लेंगे और राइट साइड पर सेट करेंगे। स्टार्टअप टाइप ये डिसेबल है तो आपने इसको ऑटोमेटिक पर सिलेक्ट करना है, अप्लाई करेंगे और इसकी सर्विसेज को स्टार्ट कर देंगे। जैसे ही हम इसकी सर्विसेज को स्टार्ट करेंगे, ओके करेंगे। इसके बाद सेकंड सेटिंग पर अप्लाई करेंगे Windows update, इसको फाइंड करेंगे, डब्ल्यू का बटन प्रेस करेंगे, बॉटम में हमने फाइंड करना है Windows update, डबल क्लिक करके ओपन कर लेंगे। इसकी भी स्टार्टअप टाइप मैनुअल है तो आपने इसको ऑटोमेटिक करना है, अप्लाई कर देंगे और ओके करेंगे। तो जैसे ये प्रोसेस हम कर लेंगे, इसके बाद हमने ओपन सी एम डी एडमिनिस्ट्रेटर इसको ओपन करना है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं विंडोज सेटिंग्स हैं और बॉटम में हमने फाइंड करना है राइट क्लिक करके कमांड प्रॉम्प्ट। तो एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर हमने इसको ओपन करना है। जैसे ही हम इसको ओपन कर लेंगे, ब्लैक विंडो हमारे पास अपीयर होगी और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाएंगे। जैसे ही हम अपनी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहां से हमने एक फाइल कॉपी करनी है, यानी कि वहां से एक टेक्स्ट कॉपी करना है। यहाँ पर हम देख सकते हैं Windows update सेटिंग हमारे पास अवेलेबल है। इनको वन बाय वन करके कॉपी करना है और इस ब्लैक विंडो में पेस्ट करना है और इंटर प्रेस कर देंगे। तो सिंपल ये प्रोसेस हमने करते जाना है। चंद सेकंड मैं वेट करता हूँ, आपने ऐसे ही इसको कॉपी पेस्ट करके अपना जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट करना है और माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की अपडेट की सेटिंग को ऑटो पर सेट करना है।
तो सेटिंग नंबर थ्री को भी हमने सिलेक्ट करना है और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, इंटर प्रेस कर देंगे। और सेटिंग नंबर फोर यहाँ पर हम देख सकते हैं सेटिंग नंबर फोर है, इसके ऊपर राइट क्लिक करके इसको सिलेक्ट करके कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की तमाम सेटिंग जो है वो ऑटो पर सेट हो जाएंगी। यहाँ पर एग्जिट टाइप करेंगे, इसको क्लोज कर देंगे और इन तमाम बॉक्स को मिनिमाइज कर देंगे या क्लोज कर देंगे। Error encountered, यहाँ पर अब हमने रीट्राई करना है, तो जैसे ये प्रोसेस कर लेंगे उसके बाद हमने गेट द लेटेस्ट अपडेट इसको भी इनेबल करना है। प्रोसेस ऑटोमेटिकली कंटिन्यू रहेगा। यहाँ पर हम देख सकते हैं हमारी Windows update की जो प्रॉब्लम थी यानी कि Error Encountered वो फिक्स हो चुकी है। Windows update अवेलेबल, यहाँ पर हम देख सकते हैं Windows update अवेलेबल है, डाउनलोड और इंस्टॉल हो रही हैं। तो आपने चंद सेकंड वेट करना है। जैसे ये अपडेट हो जाए आपने अपने पीसी को रीस्टार्ट करना है। ये मैसेज आपको रिसीव होगा। जब आप अपने पीसी को रीस्टार्ट कर लेंगे, यहाँ पर हम देख सकते हैं सेटिंग है, सेटिंग पर अप्लाई करके अपडेट एंड सिक्योरिटी इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर प्रोसेसिंग कंटिन्यू रहेगी। जस्ट हमने चंद सेकंड वेट करना है और इसके स्टेटस को चेक करना है। You are up to date, check for update यहाँ पर अवेलेबल हो चुका है। तो इसी तरह आप Error Encountered को फिक्स कर सकते हैं।